दोस्तों अगर आप तरह तरह के क्रीम का इस्तिमाल करके ठक चुके हैं और आपके चेहरे पर गलो नहीं आ रहा है तो आए जानते हैं कि ऐसा क्या खाएं जिनकी हेल्प से आपके चेहरे पर चमक आ जाए या फिर यूँ कहें कि फेस पर गलो आ जाए तो इसके लिए आपको कुछ अपने डाइट में कुछ फूर सामिल करने होते हैं बे दाग, सुन्दर, दमकता चेहरा भला किसे पसंद नहीं आता है दाग, धबे, निसान, जाईया, जोरिया और मुर्जाया हुआ चेहरा किसी को भी पसंद नहीं आता है नहीं किसी को अच्छा लगता है बढ़ती उम्र, तेज धो, परदोसित, वाता वरण, अन्यमित, खान पान, तनाव, बेस्ट, जीवन, सैली और कई बीमारियों के कारण चेहरे से सम्दित कई तरह की आम समस्याएं हो जाती है लेकिन चेहरे पर चमक तभी आती है जब सही प्रकार से खान पान और सरीर स्वस्थ हो इन तमान समस्याओं से छुटकारा पाने का एक बेहद और सरल और आसान उपाईया है कि अपने खान पान में कुछ ऐसे बदलाव लाएं जो आपके तवचा की चमक को बढ़ा दे किसी भी कृतिम उपाईय से संभव नहीं है इसलिए मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे तरीके बताने जा रहा हूँ जिसे आप अपने डाइट में सामिल करने के बाद में आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर निखार आना सुरू हो जाएगा तो आई जानते हैं कि क्या खाएं नमबर एक आउले को खाली पेट खाएं इसमें पाया जाने वाला बिटामिन ये कोलेजन का निर्मार करता है जो तोचा की कसावड को बनाए रखने में मदद करता है नमबर दो गाजर का सेवन नेमित करें इसमें पाया जाने वाला बीटा कैरोटीन तुचा के लिए फाइदे मंद होता है नमबर तिरी सुभा का नास्ता दोस्तों सुभा का नास्ता जरूर करें नास्ते में दूद, अंडा, आखरोट, बादाम, फ्रेस जूस, ब्रेड आदिक का सेवन अवस्य करें इसमें पाया जाने वाले प्रोटीन और फाइबर से चेहरे की जहाईयां नहीं पड़ती हैं और दिल भी सुष्ट रहता है नमबर फोर सेव में पाया जाने वाला बीटामिन C तुचा पर अस्मान जहाईयां नहीं पड़ने देता है इसलिए सेव का सेवन मुख तोर पर अवस्य करना चाहिए नमबर फाइव इस्ट्रॉवेरी इस्ट्रॉवेरी ब्लूवेरी और रस्वेरी जैसे जो फूड है इनको अपने डाइट में जरूर सामिल करें इसमें पाया जाने वाला मॉलिक A सीड जो आपकी तुचा में निखार लाने में मदद करता है नमबर सिक्स दुपाहर के खाने में दही को अवस्य सामिल करें दही में जिंक, कैलसियम और बिटामिन B परचुर मातरा में पाया जाता है जो तुचा को कोमल बनाए रखने में और हड़्डियों को मजबोत बनाने में हेल्प करता है नमबर सेवन चुकंदर चुकंदर में भरपूर एंटी आउक्सिडेंट होता है जो तुचा में निखार के साथ-साथ कसावट लाने में भी मदद करता है नमबर एट ताजा और हरी सबजियों को उबाल कर खाने से चेहरा खिल-खिला नजराता है और चेहरे पर कील मुहासे भी नहीं होते है नमबर नाइन केला मुंफली वा बटर का सेवन करे ये सरीर में मेटबॉल्जिम को बढ़ाते हैं जिससे तुचा को पीला पन दोर होता है और चेहरे पर बलेक हैट्स भी नहीं बनते है नमबर टेन चेहरे को तरो ताजा बनाए रखने के लिए अपुछाज, पत्तागोबी, पालक, टमाटर, सिमला मिर्च, बेंस, स्प्राउट्स, दाले, सोया बीन, फिस, फल, इत्याद को भरपूर मात्रा में अपने अहार में सामिल करना चाहिए इनसे बिटामिन ये होता है जो तुचा को लचीला और मुलायम बनाता है इससे आपका चेहरा चमकदार और आप सौंदरी वाने बनते है दोस्तों इसके लावा इस्ट्स बढ़ाने वाले फूर्ट्स का सेवन नहीं करना चाहिए खुद को एक अच्छे रूटीन के आदी बनाए योगा धियान और ब्यायाम से आपका चेहरा चमकदार बनेगा और हमेशा आप एक्टिव नजर आएंगे फ्रिंट्स आसा करता हूँ कि आपको इसके प्रॉब्लम से रिलिक्टिट में मिल जाएगा फ्रिंट्स ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को जरूर आउन कर लें जिसे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे फ्रिंट्स देखते रहिए सुचते रहिए जैहिंद